हेलो डियर स्टुडेंट्स गोड मॉर्निंग तो आज के लेक्चर में हम देखेंगे लेंस के उपर बेस्ट नुमेरिकल्स ठीक है कि और उसकी हम कुछ थिवरी भी देखेंगे कि अगर कोई लेंस पे बेस्ट फॉर्मूल क्वेस्टन है तो उस क्वेस्टन को कैसे किया जाए सबसे पहले अपन उसकी थिवरी समझते हैं ठीक है तो हम बात करने जा रहे हैं लेंस के उपर तो देखिए लेंस को हम जानते हैं दो तरीके का होता है एक को बूला जाता है कॉन्वेक्स लेंस और दूसरा होता है अपना कॉनकेव लेंस ठीक है कॉनकेव लेंस ये दो तरी तरीके के lens होते हैं अब देखिए अगर हम convex lens की बात करें तो convex lens कुछ इस तरीके से होता है ठीक है अब देखिए अगर इसमें बात करें तो यह principal axis है concave lens की बात करें तो concave lens आपका यह रहा और यह है इसकी principal axis ठीक है अब देखिए जो object है वो left side रखा गया है काने का मतलब है कि जो raise है वो इस side से आ रही है ठीक है तो अब बात करेंगे इसमें u, v और f के क्योंकि अगर lens के formula की बात करें इसके formula की बात करें तो जो formula होता है वो होता है lens में 1 upon v minus 1 upon u is equals to 1 upon f यह होता है तो किरिपिया यह direct formula याद करने कि 1 upon v minus 1 upon u is equals to 1 upon f यह होता है ठीक है अब देखिए यहाँ पे हम बोलते है कि u और v और f को हम रखते है प्रॉपर साइन ठीक है प्रॉपर साइन के साथ तो हम बोलेंगे value of value of u v and f with proper sign with proper sign ठीक है मतला हम इनको रखेंगे proper sign के साथ ठीक अब चलिए यहाँ पे आते हैं तो raise आ रही है इस तरीके से हम जानते हैं कि जो convex lens होता है उसमें first focus इस साइड होता है first focus इस साइड होता है second focus इस साइड होता है मतलब यह f1 और यह f2 ठीक है हमेशा जो lens में हमारे selvas में जो lens में दिया गया होता है वो हमेशा f2 दिया गया होता है ठीक है मतलब अगर convex lens है और जब numerical अपन देखेंगे तो उसमें focus की अगर बात करता है तो हम समझ जाएंगे कि वो second focus की बात कर रहा है ठीक है object आपका इस साइड रखा होगा तो देखिए यहीं पर हम sign convention भी देख लेते हैं तो देखिए लगयात sign convention देख लेते हैं यह हमारा pole है ठीक है यह pole अगर pole के right side में कोई object मतलब कुछ भी रखा हो उसे हम क्या लेंगे positive यानि कि pole के right side में distance अगर major करते हैं तो negative लेंगे ठीक है हम distance की बात कर रहे हैं left और right में distance की बात कर रहे हैं उसी तरीके से देखिए यह भी है हमारा distance उसी तरीके से अगर बात करें कि हम height को उपर की direction में देखते हैं तो जो height मिलेगी या जिसे बोलेंगे length मिलेगी वो होगी positive ठीक है आप इस side लें या इस side lane length कैसी होगी positive होगी लेकिन अगर नीचे की direction में length दे रखी है क्या चीज़ दे रखा है length दे रखा है तो वो length negative होगी इतनी बातें आपको समझनी है तो length कैसी होगी negative तो pole के अगर right direction में आप कोई भी distance measure करते हैं तो वो positive होगा left side में distance negative होगा pole के upper side में length की बात करते हैं तो length होगी positive अगर नीचे length की बात करते हैं तो length होगी negative तो ये आपका sign convention है इसे क्या बोलते हैं sign convention और ये आपको याद रखना पड़ेगा ठीक है इसे आप star बना के लिख लेजिएगा ठीक है इसे अलग से बताना था लेकिन कोई नहीं यहीं पे च अब देखिए object को हम रखेंगे हमीशा इस direction में इसके इस side हम रखेंगे object को तो देखिए अगर हम बात कर रहे हैं कि pole से अगर left side के distance की बात करें तो कैसी होगी negative मतलब u की value हमें कैसी मिलेगी negative मिलेगी ठीक है अब देखिए यहीं पे बात करें अगर इस side में image बन रही है ठ फिर क्या हो जाएगी positive ठीक है लेकिन अगर यहीं पे हम बात करें देखिए इधर हमने रखा था object को मतलब यह हमारा object है तो object यहाँ pole से जो distance मिलेगी यह distance होगी u और u की value होगी negative ठीक है लेकिन अगर by the way image भी इस side बन गई मान लेते हैं कि यह बनी है image ठीक है तो अगर यह image बन गई तो यहाँ से जो V मिलेगा वी वी negative होगा मतलब अगर हम pole से distance की बात करें तो यह negative होगा बट आप एक हमेशा भात ध्यान रखना कि जो convex lens है उसमें जो focus मिलेगा वो हमेशा second focus लेते हैं और यह always positive होता है always positive ठीक है यह बोलेंगे always positive इसे आप ध्यान रखेंगे ठीक ह अब इसी तरीके से अगर हम concave lens की बात करें तो pole से ही distance अपन measure करते हैं तो देखिए अगर object या image कुछ भी इस side हो object हो या image हो कुछ भी हो इसकी value कैसी होगी negative होगी ठीक है बात समय में आ रही है अगर हम बात कर ले रहे हैं इस side तो इस side अगर image रखी गई है image या object कुछ भी रखा गया है वो होगा positive क्या होगा positive होगा ये भी ध्यान रखना है आपको height की बात कर रहे हैं अगर height उपर है तो positive नीचे है तो negative लेकिन बात करते हैं हम इसके focus की तो इसमें भी अगर हम बात करें तो ये होता है second focus मतलब इस side होता है second focus और इस side होता है अपना first focus लेकिन numerical मे जब भी focus की बात करेगा वो second focus की ही बात करेगा ठीक है? तो हम बोलेंगे कि जो concave lens है, focus इस side है मतलब यह F तो यहां से जो focal length मिलेगी F, उसकी value negative होगी क्योंकि concave lens में हमेशा focus इस side होगा और इसकी value क्या होगी? negative होगी तो numerical में आपको इतनी बाते ध्यान रखनी पड़ेंगे जब भी numerical आएगा आपको यह चीज़े याद रखनी पड़ेंगी कि कब value positive होगी कब value negative होगी तो sign convention भी आप समझ गया है सब कु समझ गया है चलिए, इसके बाद अपन बात कर लेते हैं magnification के अब यह भी जानेंगे कि magnification है क्या तो देखिए, size of image और size of object का जो ratio होता है वही magnification होता है या फिर हम बोलते हैं distance of image और distance of object का जो ratio होता है वही होता है magnification ठीक है, तो हमारी heading होने वाली है magnification magnification ठीक है अब देखिए, जो यहाँ पर magnification है magnification को denote किया जाता है M से तो हम बोलते हैं size of image size of image या इसको बोल दे ratio of ratio of size of image and size of object and size of object is called is called what magnification is called magnification ठीक है यह भी आप याद रखेंगे या फिर यहीं से हम बोल देंगे एक चीज़ और कि ratio of ratio of distance of distance of image distance of image and distance of object and distance of object is called is called is called what magnification क्या बोल देते हैं magnification इत्ती बात समझ में आई हा किना आया आई है आ गई चलिए तो हम बात कर रहे है magnification की तो magnification क्या होता है अभी हमने देखा कि size of image size of image और यहां पर बोलेंगे size of object size of object यह हो गया is equals to यह भी हम बोल देते हैं कि distance of image distance of image from the pole कहां से measure करते हैं अपन distance from the pole upon distance of object distance of object from the pole ठीक है यह होता है magnification यानि हम इसे बोल सकते हैं कि m is equals to size of image का मतलब height of image upon height of object is equals to distance of image from the pole is v upon distance of object from the pole is u ठीक है यह चीज़ होता है magnification तो खेर आपको यह याद रखना पड़ेगा तो यहाँ पे हम बोलेंगे कि जो m की value है वो hi upon ho is equals to v upon u होता है ठीक है तो यह formula है दोनों formula के base पे हम numerical कर सकते हैं तो इसमें कहीं आपको doubt नहीं होना चाहिए सारी चीज़े clear है कि जो magnification होता है वो ratio of size of image and size of object होता है उसी तरीके से हम बोल सकते हैं या कि distance of image and distance of object का जो ratio होता है वो magnification का लाता है ठीक है magnification का मतलब होता है magnified ठीक है मतलब size कितना बड़ा है कितना clear है इस चीज़ को बोलते है magnification ठीक है और इसकी definition हलाकि अलग तरीके से magnified का मतलब ही होता है कि वो image जो हो clear हो और बड़ी हो इसी को बोला जाता है magnified ठीक है चलिए अगर ये चीज़ आपको समझ में आ गई होते हैं distance of distance of object from the pole तो हम बोलेंगे object distance इसको क्या बोल सकते हैं object distance आप समझ जाईएगा कहां से measure करना है from the pole अगर V की बात करते हैं तो V होता है image distance V को क्या बोल देते हैं image distance ये बोल देते हैं अब देखिए HI को अपन बोलेंगे ने पहले F को F को बोलते हैं focal length क्या बोल देते हैं focal length और जो given होगा जो given होगा वो हमेशा always second focus always second focus मतलब हमेशा second focus ही given होगा बात सुइना रही है उसी तरीके से चलिए इसके बाद है HO HO को बोला जाता है height of object height of object ये बोल देते हैं इसी तरीके से HI को अपन बोलते हैं height of image height of image ये बोल देते हैं ठीक है तो HO को बोला जाता है height of object और HI को बोलते हैं अपन height of image इतनी बात समझ में आगई चलिए ये सारी बातें आपको समझ में आगई अब करते हैं अपन निमेरिकल और ध्यान से समझेगा आपको हर एक बात समझ में आगई निमेरिकल आप 100% कर लेंगे ठीक है देखिए first question हमारा दिया गया है कि an object of height 4 cm is placed at a distance 24 cm in front of a convex lens of focal length 8 cm इसमें first बोल रहा है कि find the position and size of image second बोल रहा है कि state the characteristics of the image ठीक है ये बोल रहा है अच्छा question करने का तरीका होता है अगर हम question को अगर proper way में करते हैं तो हमें question करने में बहुत आसानी होती है और question करने का तरीका क्या है देखिए बोल रहा है कि an object of height 4 cm यानि कि height of object को किसे दिखाते थे है एच्चो से और ये दे रखा है 4 cm ठीक है इसके बात बोल रहा है कि placed at 24 cm जो lens है और lens कौन सा है convex lens है तो हम साथ में photo भी देखते चलेंगे बोल रहा है कि यहां पर जो object रखा गया है यहां से 24 cm की distance पर रखा गया है ठीक है तो हम बोलेंगे u की value कितनी है 24 cm ठीक है और बोल रहा है कि जो यह object है इसकी height दे रखी है 4 cm के बराबर बात सुझे मारीए तो हम बोलेंगे कि u की जो value है वो है 24 cm लेकिन minus में किस में होगी minus में होगी ठीक है इसके बाद देखे बोल रहा है कि focal length 8 cm है तो अगर focal length की बात करें तो convex lens में focal length क्या इस side होता है हाँ बिलकुल तो हम बोलेंगे कि focal length यहां से measure की जाएगी और यह f और f की value होगी 8 cm के बराबर ठीक है अब हमसे बोल रहा है कि find the position of image तो बोल रहा है हमसे कि v की value बताईए क्या होगी position of image यह होता है उसके बाद size of image के बात कर रहा है मतलब height of image हमसे यह पूछ रहा है ठीक है उसके बाद इसके characteristic के बारे में पूछ रहा है मतलब हम बोल देंगे इसके बाद इसके nature के बारे में पूछ रहा है ठीक है तो हम यह हमारा question है अब समझेगा याँ पर कि सारी चीजे तो दे रखी है अब बात है कि हमें V calculate करना है हमें height of object दे रखा है हमसे height of image पूछ रहा है तो सबसे पहले हम height of image निकाल सकते हैं ठीक है? सबसे पहले हम height of image निकाल सकते हैं वो भी कैसे? लेकिन सबसे पहले नहीं सबसे पहले तो हमें focal length दे रखा है देखो U दे रखा है focal length दे रखा है तो सबसे पहले हम V calculate करेंगे मतला हम calculate करेंगे position of image ठीक है? तो हम लिखेंगे 1 upon V minus 1 upon U is equals to 1 upon F ये रखने वाले हैं 1 upon V और V की value क्या है? हमसे पूछ रखा है is equals to 1 sorry minus 1 upon U और U की value देखें minus 24 cm है तो minus 24 cm is equals to 1 upon F और F की value 8 है ये दर रखी है ठीक है? चलिए इसको फिर से लेकें 1 upon V minus minus क्या हो जाएगा? plus 1 upon 24 is equals to 1 upon 8 ये आ गया है ठीक है? अब देखिए यहां से 1 upon V is equals to अब इसको इस साइड भेट जिले तो 1 upon 8 minus 1 upon 24 ये आएगा अब LCM की अगर बात करें तो क्या LCM इसका 24 होगा? बिल्कुल 8 और 24 का LCM कितना होगा? 24 तो 8 3 जा कितना होगा? 24 तो 3 बन्जा 3 फिर यहां पे minus 24 बन्जा 24 तो 1 into 1 is 1 तो ये आगया 3 minus 1 is 2 तो 2 by 24 आगया अब इसको अपन डिवाइट करेंगे तो 1 by 12 आएगा ठीक है? यानि कि देखिए आया क्या है? आया है कि 1 upon V is equals to 1 upon 12 तो V is equals to आगया 12 cm ठीक है? ये आगया यानि कि V की value कैसी आई है? positive आई है और positive आने का मतलब image किदर बनेगा? image आपका बनेगा इस side ठीक है? image बनेगा इस side तो इस side अगर image बनता है अच्छा है तो फिर एक चीज़ तो मिल गया है ठीक है? चलो ठीक है अपन समझते हैं अगर इस side image बनता है तो image का nature क्या होता है? image होगा real और होगा inverted आप सबने अगर formation of image देखा होगा तो वहाँ पे तो ये चीज़ हमने देखी थे न कि अगर यहाँ पे अगर image बन रही है इसके इस side मतलब focus के side तो हम बोलते हैं कि जो इसका nature होता है क्या चीज़? जो इसका nature होता है वो होता है real and inverted real and inverted ये होता है तो ये बात तो आपको समझ में आगे कि real और inverted होगा ठीक है? अब चलिए हम बात करते हैं height of image की तो अभी हम formula देखे हैं कि m is equals to hi upon ho is equals to v upon u होता है ठीक है? ये होता है height of image हम से पूछा है तो h देखें इन दोनों की help लेंगे अब इसकी जरूरत नहीं है क्योंकि ये इसके बराबर ये इसके बराबर तो ये भी तो आपस में बराबर होंगे तो हम यहां से ये बोल सकते हैं hi is equals to इसको यहां multiply करते हैं तो v upon u into height of object ये आ जाएगा ठीक है? तो देखें अब value अगर अपन put करें तो इधर erase कर रहे हैं इधर तो अब need है नहीं इधर ही लेके आते हैं इसको चलिए समझें हम से बोल रहा है hi hi is equals to v upon u v upon u into ho ये हो गया समझते हैं यहां पर hi is equals to v और v की value आप देखें कि 12 cm है और positive है यानि कि इसको लिखेंगे 12 बटे में sorry नहीं नहीं ठीक है अगर लेकिन अच्छा है v की value ठीक है अगर u की बात करें तो u की value है minus 24 तो रखेंगे minus 24 into height of object is 4 cm यानि कि 4 ये हो गया अब देखें 12 से cut करेंगे तो 2 time cut होगा ठीक है अब 2 से cut करेंगे तो 2 time होगा तो height of image is equals to minus और ये plus है तो क्या minus 2 cm होगा बिल्कुल होगा अब यहां पर ध्यान से समझें जो height of object है वो 4 cm है जो height of image है वो minus 2 cm है यानि कि हम देख रहें कि height of object is greater than height of image मतलब height of object जदा है height of image से ठीक है और image की value कैसी है negative यानि कि हमारी जो image बनेगी वो कुछ इस तरीके से बनेगी ठीक है और देखिए height of image छोटी होगी height of object से मत सुझना रही है तो आपको ये सारी बात याद रखनी होगी और ये नीचे ही क्यों बना है क्योंकि जो height of image है वो minus में है और minus में होने का मतलब कि जो image बनेगी वो नीचे की तरफ बनेगी बात सुझन में आ रही है चलिए अगर ये question में कहीं पे कुछ भी doubt हो तो आप जरूर पूछिएगा हमने nature वगर भी बता दिया कि real होगा और inverted होगा अगर magnified की non-magnified की बात करते हैं तो ये magnified नहीं होगा क्योंकि magnified का मतलब ये कि जब इससे ये बड़ा हो तभी magnified होगा ठीक है चलिए इसको हम erase करते हैं अब इसके बाद हम next question की तरफ move करेंगे चलिए next question देखिए क्या लिखा है बोल रहा है कि the focal length of a camera lens is 20 cm find how far away from the film must be the lens be set in order to photograph an object located at a distance 100 cm from the lens ठीक है मतलब ये बोल रहा है कि image कहां पर बनेगी ठीक है अगर किसी photograph के द्वारा आपन photo लेते हैं तो उसकी image कहां पर बनती है इसकी बात ये पूछ रहा है लेकिन आप एक चीज पहले समझ लीजिए कि जो photograph अगर होते हैं ठीक है उसमें जो lens यूज किया जाता है वो convex lens होता है कौन सा lens होता है अब चलिए इस numerical को अपन करते हैं बोल रहा है कि focal length of camera lens ये lens रहा है ठीक है अब focal length की बात कर रहे हैं तो focal length क्या हमेशा इस side होता है मतलब अगर ये convex lens है तो focal length इस side होगा और ये f की value जो है वो f की value आ जाएगी आपकी दिया है 20 cm ठीक है इसके बाद बोल रहा है कि इस camera से 100 cm की दूरी पर object रखते हैं तो क्या हम हमेशा object को इस side रखेंगे और ये जो distance दे रखी है इस pole से ये दे रखी है 100 cm के बराबर ठीक है हमसे पूछ रहा है कि image कहां पर बनेगी है ठीक है तो देखिए अगर हम u की बात करें तो u दे रखा है 100 cm लेकिन u की value होगी negative क्योंकि pole से ये left side में ये object रखा गया है ठीक है हमसे पूछा अच्छा f की बात करें तो f होगा positive क्योंकि ये pole से right side है ठीक है चलिए अब अगर बात करें तो हमसे पूछा है v की value तो देखते हैं कि v की value क्या आएगी हम लिखेंगे 1 upon v minus 1 upon u is equals to 1 upon f ये put करेंगे अब देखिए 1 upon v रहने देंगे is equals to हम यहीं न करते हैं कि 1 upon f plus 1 upon u अब देखिए यह हो गया अगर इसके lcm की बात करें हम चलो दूसरे तरीके solve कर लेते हैं अगर इनके lcm की बात करें तो u f यानि कि f u ये lcm होगा अब f से f कटेगा तो u बन जा u बीच में plus से तो plus u से u कटेगा f into 1 is f ये आ जाएगा ठीक है चलो u की बात करते हैं तो u की value 100 तो यहाँ पर रखेंगे minus 100 अब देखिए plus में f की value है 20 तो plus 20 upon में अब देखो f की value दे रखें plus 20 तो 20 into u की value दे रखेंगे minus 100 तो यहाँ पर रख देंगे minus 100 ठीक है अब देखिए माईनस 100 में से अगर 20 घटाएंगे तो ये माईनस 80 बनेगा अब इंटू अब यहाँ पर करेंगे माईनस और इसके आगे प्लस है तो क्या माईनस आएगा माईनस का प्लस में अगर मल्टिपलाई करेंगे तो माईनस अब 20 इंटू 100 तो हम लिख देंगे 20 into 100 ठीक है? देखो ये से ये गया अगर हम काटें तो 20 चब को 80 और 4 से 100 काटें तो 25 चब को 100 यानि कि ये आ गया 1 upon 25 के बराबर ठीक है? यानि कि हम देख रहे हैं कि 1 upon V की value जो आई 1 upon 25 आई है तो जब इसको पलटेंगे तो ये भी पलट जाएगा यानि V की value आ गई है 25 और 25 ये value positive है कि negative है तो बोलेंगे positive है value कैसी है? positive मतलब जो camera है camera से जो photo खीचा जाएगा वो image इस side बनेगी image इस side बनेगी और अगर आप से पूछ दे यहीं पर nature बताएगे तो आप बोलेंगे कि image बनेगी उल्टाग क्यों? क्योंकि अगर convex lens के right side में image बनती है तो हमेशा वो opposite होती है तो अगर हमसे एक बढ़के question पूछ दे कि चलिए इसका nature बताएगे तो हम बोलेंगे कि real होगा क्योंकि जब भी image इसके side बनती है real होती है and inverted होगा and inverted तो real and inverted ये होगा इसका nature ठीक है? तो ये भी question बेतर question है चलिए कुछ questions की और अपन बात करते है चलिए next numerical अपन देखते है बोल रहा है कि a convex lens form and image 16 cm long of an object 4 cm long kept at a distance 6 cm from the lens the object and the image are on the same side of lens first पूछ रहा है कि what is the nature of image second पूछ रहा है find position of image and the focal length of lens ये हम से question पूछ रहा है ठीक है? सबसे पहले question का answer तो हम ऐसे ही दे रहेंगे देखिए हम से पूछ रहा है कि एक convex lens है ठीक है? और इस convex lens में जो image और object है दोनों same side है तो देखिए हमने image formation के time देखा था कि अगर ये object है ये image है अगर ये object है और ये image है अगर दोनों एक side में हों तो image हमेशा virtual बनेगी इमेश कैसा बनेगी? वर्चूल बनेगी तो एक तो हो गया हमसे पूछ रहा था कि what is the nature of image तो हम बोलेंगे कि nature कैसा होगा वर्चूल होगा तो एक चीज तो हमें पता चल गया कि first question का answer है virtual देख है चलिए अब second की बात कर रहे है हमसे second पूछ रहा है कि position of image लेकिन दिया क्या क्या गया है? दिया गया है height of object ये दिया है 4 cm, height of image ये दिया है 16 cm ठेख है? और यहाँ पे और बोल रहा है कि kept at a distance 6 cm from the lens यानि कि जो object है वो lens से 6 cm की दूरी पर है यानि कि value 6 cm ये दे रखा है ठीक है? अब हमसे पूछ का रहा है position of image और focal length of lens बताईए क्या होगा? तो देखिए हमें ये पता है कि अगर ये lens है तो lens के left side में ही object रखा जाएगा मतलब minus होगा हमसे V की value पूछ रहा है और F की value पूछ रहा है देखिए जब तक हम value न पता चले तब तक हम decide नहीं करेंगे कि कौन कैसा है? देखिए हाला कि हमें पता है कि F के value positive आनी चाहिए लेकिन ये हम इसे mathematically प्रूफ करेंगे ठीक है चलिए हमसे V पूछ रहा है तो ये चार चीजे given है इनकी help से निकाल सकते हैं हमें बता है कि HI upon HO is equals to V upon U ये होता है अगर height of image की बात करें तो 16 cm, height of object is 4 cm, V हमसे पूछा है U की बात करें तो U है minus 6 cm तो ये दे रखा है तो V की value क्या आजाएगी? 16 into minus 6 upon 4 ये आएगा इसको हमने यहां भेज दिया तो 16 into minus 6 upon 4 आएगा 4 चुप को 16 और ये 4 है तो 4 का 6 में multiply करेंगे तो minus 24 आएगा यानि minus 24 cm आएगा यानि कि जो V की value आई है वो आई है minus 24 cm के बराबर ठीक है? ये आ गया अच्छा minus 24 आने का क्या मतलब है? कि जो image है वो object के side ही बनेगी मतलब image इस side बनेगी ठीक? बात समझ में रही है? चलिए अब अपन बात करते है focal length के तो अब हम यहां से formula लगाएंगे और formula लगाएंगे तो देखे हम क्या लिखेंगे? कि 1 upon V minus 1 upon U is equals to 1 upon F ठीक है? हमसे Y दवे F पुछा है LCM की बात करें तो V U आएगा तो V U LCM आ गया V से divide करेंगे V कटेगा तो U का 1 में करेंगे तो U बीच में minus से तो minus U का cross करेंगे तो U कटेगा V का 1 में multiply करेंगे तो V is equals to 1 upon F आ जाएगा ठीक है? जब हम F की value निकालेंगे तो इसे पलट देंगे और पलटेंगे तो F की value क्या आ जाएगी? F की value आ जाएगी देखें यह पलटेंगे तो यह भी पलटेगा यानि कि V into U upon U minus V यह आएगा ठीक है? अब चलिए V की value पूट करें तो minus 24 cm दे रखा है तो यहाँ पर रखेंगे minus 24 into अब देखें U की बात करें तो U दे रखा है आपका minus 6 cm तो यह रखेंगे minus 6 upon U की value कितनी है? U की value है minus 6 तो minus 6 इसके बाद minus V की value है minus 24 तो लिखेंगे minus 24 यह आगया ठीक है? अब देखिए इसे अगर solve किया जाए तो minus का minus में multiply करेंगे तो plus आएगा यानि कि 24 into 6 यह आएगा upon में देखो minus का minus में करेंगे तो plus यानि minus 6 plus 24 यह आएगा अगर इसकी बात करें तो 24 into 6 ऐसे ही upon में यह देखिए 24 में से minus 6 घटाएंगे तो क्या plus 18 बचेगा? बिल्कुल बचेगा तो अब देखिए यहाँ पे हम F की value calculate करना चाहते हैं तो F की value आई है 24 यहाँ से देखिए यह लिख रहे हैं 24 into 6 upon 18 यह यह है 6,3,18 और 3,8,24 यानि कि 8 आगया यानि F की value आगयी है 8 cm और यह हमने देखा कि positive आई है कैसी आई है? positive आई है इसका मतलब convex lens में जो focus होता है इस side होता है और जो focus होगा इस lens का वो इस side और 8 cm के बराबर होगा मतलब इस में अगर lens पे best question आता है तो आपको कहीं पे कोई भी doubt नहीं होना चाहिए तो इसे copy करिए हम आइसके आगे move करते हैं चलिए अब अपन बात करने वाले हैं power of lens को कि lens की power होती है वो कैसे measure की जाती है यानि power of lens ठेक है इसको p से denote किया जाएगा तो देखिए अगर हम बात करें power of lens की तो p is equal to होता है one upon focal length और जो focal length होती है उसे हम हमेशा लेंगे मीटर में इन मीटर तो जो power of lens होती है वो होता है one upon focal length और जो focal length होगा वो हमेशा मीटर में लिया जाएगा ठीक है अगर हम इसके unit की बात करें तो देखो power की जो unit होती है वो डायोप्टर होती है क्या होती है डायोप्टर और डायोप्टर को हम डिनोट करेंगे डी से ठीक है डायोप्टर को डी से डिनोट किया जाएगा तो यह होगी power of lens ठीक है तो इसमें अच्छा power of lens का मतलब होता है कि जो light ray आती है उसको bend करने की चमता capacity उसी को बोला जाता है पावर ठीक है तो अगर numerical आते हैं इनके उपर तो इनको भी अपन देखने वाले हैं ठीक है तो तो